मुंबई में गिराफ्तार निर्दली सांसद नमनीत राणा को भाईखला जेल और उनके पती रवी राणा को तलोजा जेल भेजा गया बांदरा कोट ने 14 दिन की न्याई खिरासत में भेजा है सांसद नमनीत राणा और उनके पती रवी राणा के खिलाफ सरकारी काम में बाधा पहुँचाने के आरोप में धारा 353 के ताहत एक और केस दर्ज किया गया मुंबई में नमनीत राणा के घर के बाहर हंगामा करने के आरोप में पुलिस ने दस और शिवसेनिकों को गिरफतार किया अब तक 16 शिवसेनिकों की गिरफतारी हो चुकी है बीजेपी नेता किरीट सोमया पर हमले को लेकर महराष्ट बीजेपी के नेता आज दिल्ली में केंदरी ग्रसचिब अजे कुमार भल्ला से मुलाकात करेंगे किरीट सोमया दिल्ली पहुँच गए है नमनीत राना के बहाने बीजेपी और शिवसेना आमने सामने राजद्रोह की धारा लगाने पर बीजेपी ने उठाए सवाल हनुमान चालेसा का बाट कोई करेगा तो उस पे राजद्रोह का मुकदमा लग जाएगा उनके कंदे पर बंदुक रखकर सब राजद्रीती बीजेपी कर रहे हैं सबको मालूम है हम तो कहते हैं अगर आपको आपका हमारा कोई जगड़ा है तो आप सामने आखकर हमारे साथ लड़िए शिवसेनन नेता संजेराउद पर बीजेपी का हमला कहा आएनस विकरांद के फंड का एक आरोपी दूसरे आरोपी से मिलने गया था आएनस विकरांद घोटाला देशद्रोह है महराष्ट सरकार ने लाउड स्पीकर के मुद्वे को पर आज सर्वदली बैठक बलाई है मनस चीफ राज ठाकरे बैठक में शामिल नहीं होंगे हनुमान चालिसा विवाद में आम आदमी पार्टी की भी एंट्री आपने ट्विटर पर स्पेस पर किया हनुमान चालिसा का पार्ट उद्धव ठाकरे फर्नवीस और राज ठाकरे को भी आमंत्रित किया बीजेपी ने कहा आम आदमी पार्टी ओची राजनीती कर रही है बीजेपी नेता मोहित कंबोज की पुलिस को चेतावनी कहा एफायार दर्ज नहीं हुई तो देंगे धर्ना बीजेपी नेता पर 22 अप्रेल को मुंबई में सीम हाउस के बाहर हमला हुआ था दिल्ली में कॉंग्रेस ओफिस के बाहर हिंदू सेना ने लगाए पोस्टर लिखा टारगेट पर हिंदू तियोहार चुप है गांधी परिवार पुलिस ने दर्ज किया मुकदमा महराश्ट के अमरावती में शिवसेना नेता योगेश गरड पर अपराधियों ने मारी गोली अब अस्पटाल में चल रहा है इलाज तीन लोगों पर एफाई आर दर्ज एक गिरफतार राजस्थान के अलवर में मंदिरों को गिराने के मामले में राज़नीती गर्माई सवाई माधुपुर से बीजेपी सांसत सुखवीर सिंग जानपुरिया ने कहा बदला लेने के लिए मंदिरों को गिराना कॉंग्रेस का महापाप पंजाब के सीम भगवंतमान आज दिल्ली दौरे पर आएंगे सरकारी स्कूलों और महला क्लिनिक का करेंगे दौरा यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदितिनाथ के दूसरे कारेकाल का आज एक महीना पूरा पिछले एक महीने में की गई कई बड़े फैसले उन्होंने लिए गोहाटी नगर निकम चनाओं में बीजेपी की बड़ी जीत 60 सीट में 58 सीटों पर बीजेपी और सहयोगी दल एजीपी का कबजा कॉंग्रेस हाता भी नहीं कोल पाई समाजवादी पार्टी से नाराज चल रहे है आजम खान पर अखिले श्यादव का बड़ा बयान कहा पार्टी आजम खान के साथ है उनसे कोई नाराजगी नहीं उनकी जमानत के लिए कोशिश करेंगे यूपी के मेरट अमेठी में अखिलेश यादव ने आत्मत्या करने वाली महिला दारोगा के परेजोनों से मुलाकाद की योगी सरकार पर उठाए सवाल कहा थाने में बैठे सीम की जाती के लोग अन्याय कर रहे हैं मनी लॉंडरिंग केस में सोनिया प्रियंका का नाम यस बैंक के को फाउंडर का दावा MF हुसेन की दो करोड की पैंटिंग खरीदने के लिए गांधी परिवार ने बनाया था दबाव बीजेपी ने मांगा हिसाब प्रियंका वाडरा गांधी दबाव बनवाती हैं पूर मंत्रियों से कि राना कपूर दो करोड रुपई की पैंटिंग खरीद है 2010 का ट्रांजेक्शन 2022 आज 12 वर्ष बाद आप इसको भुना रहे हैं भुना रहे हैं गोदी मीडिया के थ्रू 143 वस्तूओं की GST बढ़ाने का कॉंग्रिस ने किया विरोध केंदर सरकार के प्रस्ताव को कॉंग्रिस ने मजाग बताया राज्य और केंदर सर्पर विरोध की भी की बात इस बार जो प्रस्तावित है मुझे लगता है कि ये कुछ लुप्त सुप्त सरकार कर रही है या सरकार के सीधे दाएं हाथ को मालुम नहीं के बायां हाथ क्या कर रहा है धारा 370 हटाई जाने के बाद पीम मोदी का जम्मू कश्मीर का पहला दौरा राश्ट्री ये पंचायती दाज दिवस पर देश भर की ग्राम सभाओं को सम्भूधित किया 20 हजार करोड की परियोजनाओं की भी दी सूबे को सौगात पीम ने ओल वेदर बनिहाल काजी गुंड रोड टनल का उधगाटन किया दिल्ली अमरित सर कट्रा एक्सप्रेस वे की भी आधारशिला रखी पीम मोधी आज दिल्ली में राईसी ने डायलोग के साथ में संस्क्राइब परियोजनाओं का उधगाटन करेंगे यूरप एक कमिशन के अध्यक्ष उर्सुला वॉन चीफ गेस्ट होंगी बैंगलूरु में खेलो इंडिया युनिवर्सिटी गेम्स का आगाज उपराश्पती वेंकर य नाइडू ने उधगाटन किया खेलो मंत्री अनुराक ठाकुर भी मौजूद थे खेलो इंडिया युनिवर्सिटी गेम्स के आयोजन पर पीम मूदी का संदेश पीम ने कहा अब देश में नए स्पोर्स साइन्स सेंटर स्थापित हो रहे हैं केंद्री मंत्री जोतिराधित सिंधिया और वीके सिंग ने मेगा योग प्रभाग कारिक्रम में हिस्सा लिया सब्दर जंग एरपोर्ट के पास हुआ कारिक्रम का आयोजन परियाना के सीम मनुहराल खटर ने पारंपरिक मार्शल आर्ट गटका में हिस्सा लिया 400 वे प्रकाश पर्व कारिक्रम में हुआ इसका आयोजन पीम मोधी को मिला पहला लता दीनानाथ मंगेशकर अबॉर्ड आशा पारेक जैकी श्रॉफ को सिनिमा में उनके योगदान के लिए मास्टर दीनानाथ पुरसकार स्पेशल ओनर दिया गया मैं इस पुरसकार को सभी देश वाक्षों के लिए समर्पित दरता हूँ राजधानी दिल्ली के जहांगीर पुरी में आज इफ्तार पार्टी का आयोजन होगा कल दोनों समुदायों ने मिलकर निकाली थी तिरंगा यात्रा हिंदू और मुस्लिम दोनों ही समुदायों ने एक साथ मिलकर दिया एकता का संदेश गुजरात के कॉंग्रेस विधायक जिगनेश मेमानी की जमानत पर आज असम में कोकराजार कोर्ट में सुनवाई होगी जम्मू कश्मीर में पुलवामा के पाहू इलाके में लशकर के डिप्ती कमांडर आरिफ हजार समे तीन आतंकी मारे गए इंस्पेक्टर परवेज और S.I. अर्शित की भी की हत्या में शामिल था आरिफ लखीम पुर्खीरी हिंसा के मुख्या आरोपी आशीश मिशा ने CGM कोर्ट में सरेंडर किया सुप्रीम कोर्ट ने जमानत रद्द की थी आशीश पर किसानों को गाड़ी से कुचलने का आरोप है हिमाचल प्रदेश के सोलन में लगी आग बडोग के जंगल से फैरी आग कालका शिमला नैशनल हाइवे तक पहुँची लाखों की बंसंपदा जलकर हुई खाक श्री राम जन भूमी तीर्थ ख्षेत्र ट्रस्ट के अध्यक्ष महंत नर्तिगोपाल दास लखनव के मेदानता अस्पताल में भड़ती यूरिन इंफेक्शन की शिकायत के बाद उन्हें अस्पताल में भड़ती कराया गया दिल्ली में आश्रम अंडरपास कल से फुल टाइम के लिए खुल जाएगा आश्रम अंडरपास खुलने से आई टियो और सेंट्रल दिल्ली से आने जाने वाले लोगों को ट्राफिक में राहत मिलेगी यूपी के मुरादाबाद में पुलिस के स्निफर डॉग की मौत राजकी सम्मान के साथ दी गई डॉग को अंतिम विदाई बीते दस सालों से यूपी पुलिस की सेवा कर रहा लेबरडॉर डॉग वीकॉन इस बार भी पियम मूदी के नाम से होगी चार धाम में पहली पूजा उत्राखंड के परेटन मंत्री सत्पाल महराज का बयान चार धाम यात्रा के दौरान कोरोना नियमों का पालन जरूरी होगा MP के इंदौर में 28 से 30 अपरेल तक होगी मध्य प्रिदेश आटो शो इससे पहले निकाली गई सुपर कार और सुपर बाइक रैली नहरू स्टेडियम से शुरू हुई सुपर कॉरिडोर पर जाकर खत्म होगी ये रैली मौसम विभाग के मुताबिक इस हबते दिल्ली का तापमान 44 डिग्री सेल्सियस तक पहुँच सकता है आज से हीट वेव चलने की आशंका दिल्ली के सरोजी नगर इलाके में जुग्गी हटानी की कारिवाई के खलाप याचिका पर आज सुप्रीम कोर्ट सुनवाई करेगा देश में पिछले 24 घंटों में कुरोना के 2500 से ज़ादा नए केसे सामने आये हैं खल एक्टिव केसिस की संख्या 16,000 के करीब पहुंची दिल्ली में 24 घंटे में 1083 नए कोरोना मरीज सामने आये एक मरीज की मौत एक्टिव केसिस की संख्या 3975 हुई यूपी में भी कोरोना की रफ्तार तेज 24 घंटे में 213 नए मामले सामने आये दो मरीजों की मौत नॉइडा में सबसे तेज जादा रफ्तार से 98 केस तो गाजियाबाद में 56 नए मरीज मिले हैं आई पील में आज चेन्नई सुपर किंग्स का मकाबला पंजाब किंग्स से होगा स्कोर बोर्ड पर चेन्नई ने साथ में से जीते हैं सिर्फ दो मैच शाम साड़े साथ बजे शुरू होगा मैच केयल राहिल ने विराठ कोहली को छोड़ा पीछे रोहिच शर्मा से की बराबरी कोहली के नाम से हैं 5 शतक केयल राहिल और रोहिच शर्मा 6 शतकों के साथ बराबरी पर हैं मुंबई इंडियन्स को लखनव सुपर जाइंट्स ने 36 रनों से हराया टूर्णामेंट में लगातार आठ्वी बार हार जहिलने के बाद मुंबई की पुल आफ में पहुंचने की उमीरें लगभख खत्म IPL 2022 में लगातार पांच जीत और सन्राइजर्स हिदराबाद की टीम ने खास अंदाज में मनाया जश्टन कप्तान कैन विलियमसन ने बजाया कितार